हे स्टूडेंट्स, बच्चों आज हम अपने चैप्टर की first exercise that is tick the correct answers to complete the statements given below ये करने जा रहे हैं। आज हम केवल यही थ्री क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे डिटेल में एंड समझने की कोशिश करेंगे कि हमने जो ऑप्शंस टिक किए हैं हमने क्यों किए हैं। तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है मैंने आप सबको बताई हुई है कि बच्चों जब भी जब भी आपको कोई चैप्टर को अच्छे से प्रिपेयर करना है तो आपको क्या करना है, उसे बार बार पढ़ना है। आप बार बार रीडिंग करोगे आपको खुद ही समझ में आ जाएगा, अच्छा ये पॉइंट ये पॉइंट उस पैराग्राफ में लिखा था, ये पॉइंट उस लाइन में लिखा था, आपको तुरंत वो चीज़ याद आ जाएगी। तो आप एक बार पोएम अपनी एक्सरसाइजेस स्टार्ट करने से पहले एक बार पोएम को पूरी तरीके से आप रीड कर लो, एक एक वर्ड का मीनिंग समझ लो, एक एक लाइन का जो मीनिंग आ रहा है। एक्चुअली जो ये पोएम्स होती हैं ना बच्चों, जो पुराने टाइम की होती हैं, है ना, जैसे ये लॉर्ड टेनिसन ने ना बहुत काफ़ी टाइम पहले ये पोएम लिखी थी, तो इसमें ज़रूरी नहीं है जो बोला जाए, इनफैक्ट पोएम्स में ये ज़रूरी नहीं होता है जो लिखा हुआ दिख रहा है उसका मीनिंग वही हो। हो सकता है जो रिटर्न मीनिंग हो वो अलग हो एंड जो मतलब निकल के आ रहा हो वो अलग हो। इसलिए हम शब्दार्थ और भावार्थ पोएम्स में दो अर्थ पे जाते हैं, ठीक है। इसलिए आपको एक एक लाइन मैंने वर्ड वाइज भी समझाई है, आपको मीनिंग वाइज भी समझाई है, तो एक बार आप पूरी पोएम पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी exercise. The lady of Shalott lives alone in the, option one है tower of Camelot, option B in a barge, option third in the island of Shalott and option four in the barley field. अब देखो ये चारों वर्ड ही चैप्टर में कहीं ना कहीं यूज़ हुए हैं। अब जिसने चैप्टर को बिल्कुल ध्यान से नहीं पढ़ा होगा और सोच रहा होगा मैं ऐसे ही कर लूँगा, तो वो नहीं कर पाएगा। अब वो कंफ्यूज हो जाएगा, टावर ऑफ कैमलॉट में रहती थी कि आइलैंड ऑफ शैलॉट में रहती थी, है ना। तो ये चीज़ें देखने वाली हैं। यहाँ देखो बच्चों, क्या देखा आपने, जो आपके पहले टिक्स लगे थे मैंने उनको दोबारा से लगाया है। क्यों लगाया है? क्योंकि फर्स्ट टाइम में मैंने वो टिक्स लगाए थे जो आप नॉर्मली रीड करोगे तो लगा दोगे, बट आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है कि यहाँ पे बात क्या हो रही है, लेडी ऑफ शैलॉट की बात हो रही है। मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ। ये ओपनिंग लाइन है, on the either side of the river lie long fields of barley and of rye, the cloth, the wool, the meat, the sky, and through the field the roads run by to many towered a Camelot. And up down the people go, grazing where the little, where the lilies blow, round an island there below the island of Shalott. अब यहाँ पे तो आइलैंड ऑफ शैलॉट की बात हुई है, लेकिन हमें देखना है लेडी ऑफ शैलॉट कहाँ रहती है, इसलिए हमें और आगे पढ़ना पड़ेगा।
और आगे हम पढ़ेंगे तो सेकेंड पैराग्राफ में देखो बच्चों, willows whiten aspens quiver, little breezes dusk and shiver, through the waves run forever, by the islands in the river, flowing down to Camelot, four grey walls and four grey towers overlook a space of flowers, and the silent isle embowers the Lady of Shalott. तो यहाँ पे क्या बात की गई है? Four grey walls and four grey towers. अब वॉल्स और टावर्स कहाँ होते हैं? कहाँ होते हैं बच्चों? ऑफ कोर्स किसी महल में होंगे, ठीक है। तो लेडी ऑफ शैलॉट कहाँ रहती है? In the town of Camelot. Camelot में रहती है वो। कैमलॉट में एक टावर्स हैं, उसके अंदर वो रहती है। The Lady of Shalott is only heard by, उसको कौन सुन सकता है? केवल रीपर्स इन द फील्ड। इसके लिए भी देखिए आपको last paragraph, only the reapers reaping early in among the bearded barley hear a song that echoes cheerily. तो कौन सुन सकता है? केवल reapers in the field. The Lady of Shalott looks at the world through, वो किसके थ्रू देखती है वर्ल्ड को? एक मैजिक मिरर के। ये कहाँ देखेंगे हम? ये देखो second paragraph, and moving through a mirror clear that hangs before her all the year, show shadows of the world appear, there she sees her the highway near. ठीक है, तो कहाँ पे देखती है वो? क्लियर मिरर है। अब क्लियर मिरर में आप विंडो नहीं कह सकते उसे, फोटोग्राफ नहीं कह सकते, क्योंकि वो क्लियर है तो आप ब्रोकन पीस ऑफ मिरर नहीं कह सकते। तो किसके थ्रू देखती है वो? मैजिक मिरर के थ्रू देखती है। ठीक है बच्चों, यही आपका असाइनमेंट है। अच्छे से पढ़िए चैप्टर को, एक एक लाइन पढ़िए एंड फिर ये तीन क्वेश्चंस आपको अपनी बुक में ही मार्क करने हैं।